हेलो मेरे प्यारे विद्यारतियों कैसे हो आशक करती हूँ आप बिलकूर ठीक ठाक और सवस्त होंगे आज आपका हिंदी कासुलेक लिखने का दिन है तो आज लिखना शुरू करते हैं तो हम लिखाई बनाते हैं आज्याकारी शबस से क्या शबस लेंगे बिटा आज हम आज आज्याकारी तो जैसे बिटा हम बोलेंगे वैसा ही लिखेंगे आ फिल आ बनाएंगे बिटा अब आपको मालूम में आ कैसे बनता है आज्याकारी का कारी अज्याकारी फिर से लिखेंगे बिटा ज्यां से देखें मैं हमको क्या लिखेंगे कैसे आ तो पहले हम आ बनाएंगे अज्याकारी आज्याकारी तो आपने बिटा ही दो लाइने छोड़के आपको इसकी दोहराई करनी है बोलकर लिखने सुंदर लिखने और मात्रा की पहचान करनी है तो आगे बिटा हमें छोटा सा एक वाक्या बनाते हैं समे अमुल्या धन ए हांजी समे हांजी समे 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 हांजी अमुल्या अ समे अमुल्या धन है तो बेटा आगे हम लेंगे शब्दार्थ शब्दार सौरी आगे हम लेंगे कठीन शब्द ठीक है कठीन शब्द हम इस पत्र में से ले रहे हैं सविन्य सविन्य हाँची नी वेधन निवेधन आगे बटा अब आपने एक एक लाइन छोड़ कि इसकी दोराई करनी है बोल कर लिखना है सुन तर लिखना है और आगे बटा मेरते हैं धन्यवाद हाँ जी धन्यवाद इस शबद बटा मोर लेते हैं करिप्या करी का के पैर मेरी करी प्या हाँ जी यह हमारी कठी शबद है हमारे पत्तर की शबद है जो हमारे पत्तरे में परियोग होते हैं तो हमारे शबद है धन्यवाद क्रिप्या स्विन्या निवेदन बेटा अब आपने इन सब को बोल बोल के लिखना है सुन्दर लिखना है मात्रा की पैचान करनी है धन्यवाद आपका दिन शुब हो बोल जो बोल बोल हमारे mapped सबंद घा अंसी फस्विन निवड़ रिखना है जब ग्म एंना है ikiवटाश में फे रूद 20 अवैं घरा है ऑल है घर हमारे जुशन कॉश कॉश क कॉछ 9 टॉश